नमस्कार, आप देख रहे हैं darsh news, मैं हूं दिव्यांशु। Patna Police को बड़ी कामयाबी मिली है। जी हां, Patna Police ने एक ऐसे गैंग को पकड़ा है जो महिलाओं से लूटपाट करते थे। जी हां, सोने की बिस्किट से सब कुछ लूट लेते थे महिलाओं से। पटना जंक्शन और अन्य थानों से ऑटो खुलती थी, ऑटो के माध्यम से ही इन आपराधिक घटनाओं को अंजाम दिया जाता था और Patna Police ने पूरे गैंग को पकड़ लिया है। जी हाँ, क्या कुछ कहना है कोतवाली डीएसपी कृष्ण मुरारी प्रसाद का, पहले वो सुनिए।
आ, कल देर रात्रि तक हम लोगों को कोतवाली थाना को एक अहम कामयाबी मिली है, जो कि मूल रूप से Patna Police के एक बड़ी कामयाबी कही जाएगी। बड़ी police अधीक्षक महोदय के निर्देश के आलोक में यह लगातार डायरेक्शन प्राप्त हो रहे थे कि पटना जंक्शन से जो ऑटो खुलती है या आसपास के थानों से जो ऑटो खुलती है, उनके द्वारा जो क्राइम किए जा रहे हैं ऑटो गैंग के द्वारा, उसको तुरंत पकड़ा जाए, चूँकि यह क्राइम मोटा मोटी ज़्यादातर महिलाओं के साथ ही क्राइम हो रहे थे। इसी क्रम में हम लोगों ने police जो सादे लिबास में और ये police वर्दी में कुछ police को लगाए थे, फिर हम लोग का आसूचना कलेक्ट कराया था। इसी आधार पर हम लोगों ने कल कुल चार लोगों की गिरफ्तारी किया है, जिसमें से एक पूरा गैंग ही है जिसका मुख्य रूप से हेड कर रहा था मोहम्मद मेनाज। जो चारों लोग पकड़े गए हैं, इसमें मोहम्मद मेनाज है, मोहम्मद फैसल है, मोहम्मद तौहीद है। ये तीनों व्यक्ति मूल रूप से दरगाह रोड सुल्तानगंज के रहने वाले हैं। ये लोग आपस में तीनों रिलेटिव्स भी हैं। एक ड्राइवर है डब्लू, जो ऑटो को किराए पे लिया था और ऑटो को लेकर के इन्होंने, जैसा इन्होंने बताया था किराए पे लिया था, हालांकि हम लोग सत्यापन कर रहे हैं, संभव है कि ऑटो की संलिप्तता इसमें हो। तीसरा व्यक्ति, पांचवा व्यक्ति मोहम्मद इम्तियाज़ है, जिनकी गिरफ्तारी आज हुई है। तो कुल पांच लोगों का ये गैंग था जिनके द्वारा ये क्राइम किए जा रहे थे। इनके पास बरामदगी हुई है, ये एक ऑटो बरामद है, सिक्सटी नाइन हंड्रेड रुपीज़ है जो कैश के रूप में है। उसके पास जो नकली सोने का बिस्किट जो महिलाओं को झांसा में दे करके उन्होंने ठगी का शिकार बनाते थे। इनका एक गैंग बहुत सुनियोजित तरीके से काम करता था, जो कि महिलाओं को कहीं न कहीं आकर्षित कराते थे और उनको पैसे के या फिर ज्वेलरी जो पहने होते थे, ज्वेलरी वो वहाँ पर दे देते थे, उसके बदले उनको ये नकली बिस्किट दे देते थे। आ, कुल मिला करके यह अहम गिरफ्तारी है। इनके द्वारा कुछ अन्य लोगों का भी नाम बताया गया है, अन्य गैंग के नाम बताया गया है, जिनका कि हम लोगों ने नाम रखा है और उसका हम लोग आगे पहचान कर रहे हैं। आगे की कार्रवाई भी गिरफ्तारी सहित अन्य कार्रवाई करने का हम लोग टीम बना करके कार्रवाई कर रहे हैं। आ, कुछ एक बात और जो अहम बातें आई है, चूँकि यह क्राइम जो ऑटो के माध्यम से महिलाओं के साथ होती थी, तो कुछ महिलाएं या कुछ बच्चियां प्रयास करती थी कि अपने घर में सही चीज़ें नहीं बताएं, तो उन्होंने लूट के मामले, लूट के तरीके से ही उन्होंने थाने में केस रजिस्टर कर, कर रहे थे। जो हाल फिलहाल के कुछ केसेस हम लोग का अनुसंधान में यह पता चला कि यह बेसिकली लूट नहीं होकर के उनके साथ ठगी थी, जो उन्होंने प्रलोभन में आकर के अपने ज्वेलरी उन्होंने दे दिया था, उसके बाद नकली सोना का बिस्किट उन्होंने ले लिया था। कल भी हम लोगों का एक प्रसूति से जब्ती हम लोगों को मिला है, जो कि नकली सोने का बिस्किट उन्होंने भी दिया गया था, जिसका जबकि लूट के केस रजिस्टर्ड हुए थे। तो कुल मिलाकर के हम लोगों का एक अहम गिरफ्तारी है और एक बड़ी काबिल मुझे लगता है कि आगे के आगे के समय में ये अपराध पर कंट्रोल हो पाएगा। Thank you.
सुना आपने, गैंग सुनियोजित तरीके से महिलाओं को लुभाते थे। चार लोग गिरफ्तार हुए थे, मोहम्मद मिनाज जो कि हेड था इन सब में, मोहम्मद फैसल, मोहम्मद तौहीद, तीनों दरगाह रोड सुल्तानगंज के रहने वाले हैं और तीनों रिलेटिव ही हैं। वहीं एक ड्राइवर भी है डब्लू जिसका नाम है, उसे भी पकड़ा गया और मोहम्मद इम्तियाज को आज गिरफ्तार किया गया है। यानी कुल पांच लोगों की गिरफ्तारी हुई है और एक तरह से जैसा कृष्ण मुरारी प्रसाद ने कहा है कि पूरे गैंग को पकड़ लिया गया है। हालांकि इन इन लोगों ने और भी कई गैंग के नाम बताए हैं जो इस तरह के लूटकांड को अंजाम देते हैं पटना में। एक ऑटो जब्त किया गया है, उनहत्तर सौ रुपये कैश भी जब्त किया गया है। वहीं नकली सोने के बिस्किट भी जब्त किए गए हैं। नकली सोने के बिस्किट, ये वही नकली सोने के बिस्किट हैं जिसे दिखाकर महिलाओं और बच्चियों को लुभाया जाता था और फिर महिला और बच्ची जो हैं वो अपने अपने जेवर खोल कर रख देते थे, नकली सोने के बिस्किट ले लेते थे। अन्य गैंग का भी नाम बताया है, ऑटो के माध्यम से ये सब होता था। हालांकि एक और जो चौंकाने वाला मामला ये सामने आया है कि जिनसे लूटपाट होती थी, जिन महिलाओं से या बच्चियों से, उन्होंने सही चीज़ें नहीं बताई। उन्होंने लूट का केस दर्ज करवाया, लेकिन असल मामला ये ठगी का था। उन उनको सोने के बिस्किट मिलते थे और उस एवज में वो अपने जेवर खोल कर रखते थे। तो लूट का केस उन्होंने दर्ज कराया, ठगी का केस उन्होंने केस दर्ज नहीं कराया था। लेकिन बाद में जब पुलिस ने गैंग को पकड़ा है तो इसमें यह खुलासा हुआ है कि किस तरीके से सोने के बिस्किट से ठगी का काम ये लोग करते थे। पटना से रोहित की ये रिपोर्ट है। तमाम अपडेट्स आपको देते रहेंगे, बने रहें darsh news के साथ।